Idioms and phrases day 12। हम बढ़ते हैं आज की अपनी उन पांच idioms की तरफ जिन्हें हमें लर्न करना है। बिना टाइम वेस्ट किए आपको idioms and phrases का Daily Dose इस English Depo चैनल पर मिल रहा है और अगर आप सेटिस्फाइड हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें। It gives me motivation, it's encourage me, so please do it. बढ़ते हैं आज की जो हमारी पहली इडियम है, that is watch your step. Watch देखो, योर स्टेप अपने कदम पर, अपने कदम को देखो यानी अपने कदम पर नजर रखो। अपने कदम पर नजर रखने का क्या अर्थ निकल रहा है? इसका मतलब है फूंक फूंक कर चलो। कहते हैं ना कि भैया कदम फूंक फूंक के रखो, यानी कि कदम देख के रखो। हिंदी में कहावत है ना, फूंक फूंक कर कदम रखना चाहिए। फूंक फूंक के का मतलब है कदम जो भी रखो ध्यान से रखो। कोई काम को जब भी करो ध्यान से करो, उसी को अंग्रेजी में कहते हैं वॉच योर स्टेप। कोई काम को ध्यान से करो और अंग्रेजी में हम उसी को कहते हैं to be careful about an action. तो watch your step, to be careful about an action, कोई भी काम को ध्यान से करना याद रहेगी। Next idiom is watch grass grow. घासों को, ग्रास मतलब घास, ग्रो मतलब उगना, उगने मतलब घासों को उगना देखना, घासों का उगना देखना, घासों को उगते हुए देखना। घास को उगते हुए देख के अच्छा लगेगा। घास आप खुद ही लगाए हो अपने लॉन में, गार्डन में, लेकिन क्या उनको उगता हुआ देखोगे तो अच्छा लगेगा क्या? बहुत बोरिंग। फूल होता तो उसको फूल को खिलते हुए देखना शायद अच्छा लगता है, और कोई काम को करते हुए देखना अच्छा लग जाए, लेकिन घासों का उगना, घासों का बढ़ना देखने पे किसको अच्छा लगेगा? कहेगा बहुत उबाऊ काम है यार, बहुत बोरिंग है। तो जब कोई चीज आपको बहुत बोरिंग लगे तो समझो आप वॉचिंग, आप क्या कर रहे हो, ग्रास ग्रो को देख रहे हो, ठीक है, उगती हुई घासों को देख रहे हो, तो बहुत उबाऊ चीज होती है। इसीलिए वॉच ग्रास ग्रो का मतलब है बहुत उबाऊ, वेरी बोरिंग। जो हमारी नेक्स्ट इडियम है dear under the table, table के नीचे। अच्छा, टेबल के नीचे होता क्या है? अगर किसी को किसी को कुछ देना लेना है तो वो ऊपर से दे ले। अगर हम आप मिले का मुलाकात किए, हम आप मिले हैं, अगर हमें आपको कुछ देना है, आप हमें कुछ देना चाहेंगे तो भैया जिस टेबल पे बैठे हैं, जहां बैठे हैं, ऐसे सामने सामने देंगे। लेकिन अगर टेबल के नीचे से कुछ हो रहा है, टेबल के नीचे से कुछ आदान प्रदान कर रहे हैं, टेबल के नीचे कुछ हो रहा है, तो इसका मतलब है वो चुपके चुपके हो रहा है। और अगर चुपके चुपके कोई चीज ली दी जा रही है तो वो अगर मान के चलो पैसा है तो घूस दे रहा है। तो अंडर द टेबल का मतलब है चुपके चुपके कोई चीज को कर रहा है, यानी सीक्रेटली, प्राइवेटली। और अगर कोई चुपके चुपके पैसा लेता है, कोई घूस लेता है, तो वो सामने नहीं लेगा, वो जहां मिलेगा तो नीचे से पैसा पकड़ाएगा, ले भैया पकड़ ले, नीचे से पकड़ाएगा, और नीचे से पकड़ाएगा यानी कि घूस देगा, तो मेकिंग मनी इलीगली। हमारी जो नेक्स्ट इडियम है turn a blind eye. Turn a blind eye मतलब जो ब्लाइंड आई है, अंधी आंख कर लेना। टर्न कर लो ब्लाइंड आई मतलब अपनी आंखों को अंधा कर लो। अपनी आंखों को अंधा करने का मतलब है किसी चीज को देख करके आंखें बंद कर लेना, अनदेखा कर देना। किसी चीज को देख करके अंधे बन जाओ, टर्न ब्लाइंड आई, अपनी आंखों को ब्लाइंड की तरफ मतलब कि अंधेरे की तरफ, या कह लो कि अंधे की तरफ, अंधे की तरफ अपनी आंखों को घुमा लो, यानी आपने कुछ देखा ही नहीं जैसे, यानी अनदेखा कर लेना। Pretend not to notice, ignore something. हमारी टर्न अ डीफ ईयर बिल्कुल टर्न अ ब्लाइंड आई के जैसी ही है। Turn a deaf ear is equal to turn a blind eye. जैसे अपनी आंखों को अंधे की तरफ मतलब अंधों की तरह मोड़ लो तो किसी चीज को अनदेखा कर देना हो गया, वैसे ही अपने कानों को बहरों की तरह कर लो, यानी किसी चीज को सुन करके भी अनसुना कर दो। तो टर्न अ डीफ ईयर मतलब अनदेखा करना नहीं, सॉरी इसको इग्नोर करना चाहिए, अनसुना करना होना चाहिए। Pretend not to listen, ignore to listen something or someone. Dear, I hope आज की idioms भी आपको क्लियर हो गई होंगी। बहुत आसान थी आज, आज तो हमें ना कुछ मेहनत करनी पड़ी, ना ही आपको सीखने के लिए मेहनत करनी पड़ी होगी, बहुत आसान थी और आपको समझ में आई होगी। तो इस Never Forgetting Technique से जिस idiom and phrases को मैं सिखा रहा हूं, इसके वास्ते आप चैनल को सब्सक्राइब तो कर दो यार, प्लीज कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Idioms and phrases का Daily Dose आपको मिलता रहेगा English Depo पर। आप सब्सक्राइब करो या ना करो।